आप सभी का मंगलो नमस्कार सभी माता पिताओं से मेरा अनुरोध है कि चार वर्स के बच्चे से लेकर चौदा वर्स के बच्चे तक किसे रवस्ता तक पहुंचने तक ही एक समय ऐसा होता जिसमें कि आप पिशे संस्कार उनके अंतर दाल सकते हैं संसकार का अर्थकेवर इतना ही नहीं होता खिजी बेटा ज्छूट में बोलना है हिंसा नहीं करनी है आप कहाई कि चोरी कुए वर्ड़ेनों फोर्स जोबीन के बाद exactly 4 पैंट मोटे मोटे होते यह परकार से आट वी तक तो एक अलग उसका महल होता है एक टर्डिंग पाइंट जब नौवी में जाता है फिर इसका दूसरा टर्डिंग पॉइंट उसका आता है जब 10 परश टू पास करे तो एक वजय चाथ तीशा टर्रंडिंग पर जो अपनी सारी शिक्ष्छा पोरी कर ले तो एक ही बात है 14-15 साल तो दस्वे कंदर उसका दिमाग ऐसा हो जाता है कि वह अपने इसाब से सोचता है, अपने इसाब से चलता है, फुल मिला काज बच्चा को नौवी से होने सुरू हो गया, ठीक ना, और वह अपनी एक एड़ा में रहता है, अपने उसकी जीद रहती है अपने उसकी सब कुछ से थे, अगर हमने इस 14 साल की उमर तक के बच्चे को, चार से 14 साल में, अगर उसको पॉजिटिव बाते नहीं बताई, थोड़ा थोड़ा करके पहले छोटा था, थोड़ा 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 जैसे प्ले स्कूल हों, बच्चों सिखाते हैं, चोटी चोटी बाते नॉर्मल बाते हैं, लेकि वो समझानी जरूरी उसके सरीर, छोटब भारे में, सब कुछ है, जीहुंग बड़ा थोड़ा थोड़ा थे, भवान के बारे में, सब चीज बाते हैं, फिर उसके बाद 6 साल से कह कहते हैं, आपका जो एक पीरिड आता है, आ एक बात पक्की मान के चलिए कि बच्चा 14 साल की उमर तक पहुंचते पहुंचते उसको पॉजिटिव किताब पढ़ने महाता चुछाएगी अगर आप उसके अंदर लगन डालते हैं खुद भी पढ़के सुनते हैं खुद उसको पढ़ने के लिए प्रेरिद करते हैं ठीक न उसको समझ माज़ है कि हमें जिद नहीं करनी है हमें क्या कहते हैं गुसा नहीं करना है हमें थोड़ा बहुत करेंगा थोड़ा बहुत देखो होता ही है लेकि उस दंग से आपको परेशान नहीं करेंगा जहां माबाब परेसाम जाते हैं कि मेरा बच्चा तो बहुत ही अख सार साथ साल कि उमर तक के अंधर बच्चे की परवृडी की ठंसे करते हैं समय सरी दे अब नियुक्न होता है बहुत सारी बात की छाड़ी कि औरन साथ और अज और आज के समय में तो आपको बहुत जादा सचेत रहना चाहिए, सजक रहना चाहिए, मैं सभी माता पिता करा हूँ, क्योंकि अब आप उसको किसी दोस्त की ज़ूरत भी नहीं, अगर है तो वालग चाहिए, मैं दूसी बात करें, मेरी भावनों पर गौर करें, उसका सबसे बढ़िया दोस्त हो जाता है, यह गजेट्स, और यह गजेट्स जो है, यह इन बच्चों को बहुत कहीं कुछ ऐसी चीज़े बता जीता, सिखा जिस वह आप समझे नहीं पाते हैं, तिसलिए आपकी अपनी भी क्या कहते हैं, आप 30 मिनट से लेके 60 मिन ते बच्चों के फिए गेम नहीं, कोई च्टकले बाजी नहीं, कोई कवी ता नहीं, कोई उच्छल कूद नहीं, कोई कुछ नहीं, गेम खेलना हुँ बच्चे साथ अलगजी, गब बाजी करना हैं, बेक्र가ard करें लों सुनेंगे तो चोडे सब्सक्राइब, प्रिसेश होते हैं, जिसमें क एक उमर आती 24-25 साल तक कि जिसमें बच्चा लगबग लगब आम तोर पर बच्चे एक मोटा मोटी तोर पर अपनी पढ़ाई की शिक्षा दिक्षा पूरी कर लेते हैं ठीक है ना फिर तो यह तो हायर इस्टेडी तुसरा कितनी करते रहो उसका कोई समय सीमत ही नहीं तो उस मजबूत बनके निकलेगा उसको बहुत सारी बाते समझ मैंगी सब कुछे लेकिन वह बाते कैसे बता हो गया जब आपको भी खुद को भी क्या कहते हैं रूची हो ठीक है ना आप तो क्यों मौका देखते हैं जब कोई बात हो तो बताना नहीं तो बच्चे अपना पर कि ग्यान की बात है ग्यान की बात बच्चा क्या करेगा कोई ग्यान की बात है कि दुनिया दारी की बात है आपको दुनिया दारी की बात है बच्चों को समझाने के लिए बहुत ही परियास करना पड़ेगा आप अपने इभैस्तताओं का भाना नहीं कर सकते हैं चाह वो नमस्कार